सो फाइनली हमारे पास RBI Assistant की सैलरी स्लिप आ चुकी है और ये सैलरी स्लिप एक न्यू जॉइनी की सैलरी स्लिप है जिन्होंने अप्रैल में ही ज्वाइन किया है और ये सैलरी स्लिप मई 2021 के महीने की है, यानी इस सैलरी स्लिप में ना ही कोई 45 डेज़ की सैलरी है, ऐसा कुछ नहीं है। मई 2021 की सैलरी स्लिप है, यानी मई के दो इकतीस दिन की ये पूरी सैलरी है। यानी आपको एग्जैक्ट आइडिया मिलेगा कि अगर आप 2021 में RBI Assistant के तौर पे ज्वाइन करते हो तो आपको कितना सैलरी मिलेगा। और साथ ही साथ सैलरी स्लिप के साथ ही साथ मैं आपको पर्क्स एंड बेनिफिट्स क्या-क्या रहेंगे वो भी बताऊंगा और प्रमोशन के बारे में भी बताऊंगा। डेफिनेटली काफ़ी लोगों को पता होगा कि आरबीआई में पर्क्स और बेनिफिट्स बहुत सारे मिलते हैं और आप उसको गिनते गिनते थक जाओगे। तो चलिए जान लेते हैं कि अगर आप 2021 में RBI Assistant बन जाते हो तो आपको ग्रॉस सैलरी कितना मिलेगा और इन हैंड सैलरी कितना मिलेगा। एक चीज़ ध्यान रखिए, वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि अंत में आपके फ़ायदे की बात होने वाली है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि RBI Assistant ही क्यों। आपने काफ़ी बार सुना होगा कि एसबीआई पीओ छोड़ के बंदा RBI Assistant ज्वाइन कर लिया, किसी ने आईबीपीएस पीओ छोड़ के RBI Assistant प्रेफर कर लिया, या फिर किसी ने बाकी की कोई एसबीआई क्लर्क छोड़ के RBI Assistant प्रेफर किया। तो ऐसा क्यों, ऐसा क्यों होता है कि अगर आप एसबीआई पीओ एम्प्लॉय को या फिर आईबीपीएस पीओ के या फिर एलआईसी या फिर एनआईसीएल डबल एओ के एम्प्लॉय को या फिर SBI clerk, LIC assistant, NICL assistant या फिर आईबीपीएस क्लर्क के एम्प्लॉय को अगर आप ऑफर करोगे कि क्या आप इसमें रहना पसंद करोगे या फिर RBI Assistant के तौर पे सिलेक्ट होना, तो उसमें से मैक्सिमम ज़्यादातर लोग यही प्रेफर करेंगे कि क्या सर हम RBI Assistant के तौर पे ही जॉब करना पसंद करेंगे rather than SBI PO, IBPS PO, LIC, NICL double AO, SBI clerk, LIC, NICL assistant या फिर आईबीपीएस क्लर्क या फिर इसमें से ऐसी कोई भी एग्ज़ाम। तो क्यों ऐसा होता है, तो मैं जनरल आपको आइडिया दे देता हूँ। देखो, यहाँ पे कोई कस्टमर डीलिंग नहीं होता क्योंकि आरबीआई इंडिया का सेंट्रल बैंक है, वो कस्टमर से इंटरेक्शन डायरेक्टली कोई नहीं करता। तो जितना आपको ये सारे जगहों पे कस्टमर डीलिंग कहीं ना कहीं आ ही जाता है, तो उसकी वजह से आपका वर्कलोड हेक्टिक बन जाता है, वर्क हेक्टिक बन जाता है, तो उसकी वजह से काफ़ी दिक्कतें बढ़ जाती है। तो आरबीआई में ऐसा कुछ नहीं रहता। दूसरी चीज़ बात करें तो वर्कलोड, वर्कलोड काफ़ी कम रहता है। डेफिनेटली कस्टमर डीलिंग कम हो जाएगा तो वर्कलोड उस रिगार्डिंग तो कम ही हो जाएगा, डेफिनेटली दूसरा बढ़ जाएगा, बट उतना नहीं होगा जितना आपको इन सारे जॉब्स में वर्कलोड आज के टाइम पे मिल रहा है। तीसरी बात करूँ तो आरबीआई Reserve Bank of India, the name is enough. आप किसी को बोलोगे कि सर मैं आरबीआई में काम करता हूँ, वो बंदा दो बार पलट के पूछेगा क्या आरबीआई में काम करते हो? तो डेफिनेटली ये भी आपकी प्रोफाइल पे इम्पेक्ट करता है और आपकी प्रोफाइल में चार चांद लगा देता है। चौथी बात करूँ तो इनफ टाइम मिल जाता है आपको फर्दर प्रिपरेशन करने का। अगर आपका गोल है कि आप यूपीएससी की प्रिपरेशन करने वाले हो, जीपीएससी की प्रिपरेशन करने वाले हो, क्लास वन टू ऑफिसर्स की, तो आपके लिए इनफ टाइम मिल जाता है कि आप उसके लिए प्रिपरेशन कर सकते। चौथी बात करूँ, नो रूरल पोस्टिंग, कोई भी रूरल पोस्टिंग नहीं मिलता आपको RBI Assistant के तौर पे, आपको जनरली मेगा सिटी या मेट्रो सिटीज़ ही मिलती है। और last but not the least, आपको प्रमोशन सही से मिल जाता है। अगर आप कल को RBI Assistant से प्रमोट होके ग्रेड ए ऑफिसर बनते हो, ग्रेड बी ऑफिसर बनते हो, तो आपकी सैलरी का डबल हो ही जाता है। यानी आपका जो प्रमोट होते टाइम आपकी सैलरी में जो बढ़ावा होता है ना, वो डबल जितना होता है, ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट हो जाता है। तो आपकी सैलरी अगर एस बी आई पी ओ की सैलरी इन सब के कंपैरिजन में जाओगे ना, तो आपकी सैलरी कई गुना बढ़ जाएगी। तो डेफिनेटली RBI Assistant इसलिए प्रेफरेबल रहता है और हॉट फेवरेट रहता है हर साल। तो चलिए जान लेते हैं, आप जिसके लिए आए हो उसका दीदार कर लेते हैं और सैलरी स्लिप देख लेते हैं। तो ये है सैलरी स्लिप मई 2021 के महीने की। ये एक न्यू ज्वाइनिंग कैंडिडेट की है। मई के पूरे दिन यानी 31 दिन की सैलरी स्लिप यहाँ पे बनी है। यहाँ पे आपको दिख जाएगा आरबीआई का लोगो। यहाँ पे आपको मिलेगा बेसिक पे। बेसिक पे मिलता है चौदह हज़ार छः सौ पचास रुपया। बेसिक पे एरियर को छोड़ दो, वो थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट होता है। एडिशनल स्पेशल पे के तौर पे आपको मिलेगा दो सौ बासठ रुपया। ग्रेड अलाउंसेस के तौर पे मिलेगा बाईस सौ रुपया। डीएनएस अलाउंसेस के तौर पे मिलेगा चौदह हज़ार आठ सौ चौंतीस रुपया। ट्रांसपोर्टेशन अलाउंसेस के तौर पे मिलेगा एक हज़ार रुपया। स्पेशल अलाउंसेस के तौर पे मिलेगा दो हज़ार चालीस रुपया। लोकल कंपेंसेटरी अलाउंसेस के तौर पे आपको मिलेगा सत्रह सौ तैंतालीस रुपया। ये सारा अर्निंग का कॉलम्स है और यहाँ पे रहता है डिडक्शन, जो आपका हर महीने कुछ ना कुछ डिडक्ट होता है, वो आपके बेनिफिट के लिए ही होता है। जैसे कि ये एनपीएस कंट्रीब्यूशन है जो अंत में आपको ही पैसा मिलने वाला है रिटर्न में। तो एनपीएस कंट्रीब्यूशन में कितना जाता है, तीन हज़ार एक सौ पंचानवे रुपया, यानी थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड नाइन्टी फाइव। ठीक है, ये प्रोफेशनल टैक्स है जो सबका कटता है दो सौ रुपया, तो ये भी आपका कटेगा। लाइसेंस फी फोर्टी वन रुपीज़ कट रहा है। मील कूपन डिडक्शन हो रहा है एक सौ साठ रुपया। एमएफ के तौर पे डिडक्शन हो रहा है दो सौ पच्चीस रुपया और लाइसेंस फी एरियर यानी ये एडजस्टमेंट होगा चौंतीस रुपया सत्रह पैसा। तो कुल मिलाकर अगर आप ये सारे यानी अर्निंग्स को जोड़ोगे तो आपका ग्रॉस सैलरी बन जाएगा कितना? छत्तीस हज़ार सात सौ उनतीस रुपया। ये आपका ग्रॉस पे बन जाएगा। यानी अगर आप 2021 में RBI Assistant के तौर पे ज्वाइन करते हो तो आपको ग्रॉस Total Salary मिलेगा छत्तीस हज़ार सात सौ उनतीस रुपया। इतना देख के चले मत जाना, क्योंकि यहाँ पे पर्क्स और बेनिफिट्स काफ़ी महत्वपूर्ण रहते हैं और आपकी सैलरी इससे कहीं गुना बढ़ा देते हैं, कहीं ज़्यादा, ठीक है। और अगर आप डिडक्शन देख लोगे तो तीन हज़ार आठ सौ पचपन रुपया डिडक्शन आएगा। यानी अगर आप ग्रॉस पे में से डिडक्शन हटा दोगे तो आपका टेक होम पे यानी इन हैंड सैलरी बन जाएगा बत्तीस हज़ार आठ सौ चौहत्तर रुपया, यानी thirty two thousand eight hundred seventy four rupees. ये आपका सैलरी स्लिप में दिखेगा। अब बात करते हैं Perks and Benefits की, जो आपको सभी को पता होने चाहिए कि RBI Assistant के तौर पे आपको पर्क्स और बेनिफिट्स ज़्यादा मिलते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं पर्क्स और बेनिफिट्स की, क्योंकि वो भी काफ़ी आपकी सैलरी में बढ़ोतरी कर देते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं ऐसे पर्क्स जो मंथली मिलते हैं, यानी मंथली आपको पेट्रोल मिलते हैं पचपन लीटर का। अब आपके, आप जहां पे पोस्टेड हो वहां पे कितना पेट्रोल चलता है उसके हिसाब से मिलता है। तो करंटली ये पचपन लीटर पेट्रोल मैंने 92 के रेट के हिसाब से काउंट किया है, तो अराउंड 5000 जैसा मैंने मान लिया है, ठीक है। अगर हंड्रेड रुपीज़ चल रहा है तो पचपन सौ सीधे मिलेंगे, नब्बे चल रहा है तो उसके हिसाब से मिलेंगे। आपको मेड का भी पैसा मिलता है एक हज़ार रुपया, मोबाइल डेटा का भी पैसा मिलता है एक हज़ार अस्सी रुपया और न्यूज़पेपर का भी पैसा मिलता है तीन सौ पचहत्तर रुपया। ये सारे जो बेनिफिट्स हैं आपको मंथली मिलते हैं हर महीने, जो सैलरी स्लिप में तो नहीं दिखते बट आपको मिल जाते हैं। अगर आप इन को जोड़ दोगे तो आपका टोटल बन जाएगा सात हज़ार चार सौ पचपन रुपया हर महीने ये आपको ऐड होगा। अगर आपने सैलरी स्लिप ध्यान से नहीं देखी होगी तो मैंने वहाँ पे आपको एच आर ए नहीं दिखाया था, क्योंकि ये जिसकी सैलरी स्लिप है वो ऑलरेडी कंपनी का अकोमोडेशन यूज़ कर रहा है तो उसको एच आर ए नहीं मिलता। अगर आपका होम टाउन में ही आपका पोस्टिंग हुआ है तो आपको अकोमोडेशन लेने की ज़रूरत नहीं रहेगी, तो आपको मिलेगा H R A, house rent allowances. तो एच आर ए तकरीबन तेईस सौ रुपये जितना मिल जाएगा। अगर आप मुंबई में हो तो इससे ज़्यादा भी मिल सकता है, बट मैं तेईस सौ मान के चल रहा हूँ। तो अगर आप देखोगे तो monthly perks, monthly benefits, monthly वाले जो है वो नौ हज़ार सात सौ पचपन रुपया आपको मंथली बेनिफिट मिल रहे हैं, ठीक है। मंथली बेनिफिट पे ख़त्म नहीं हो जाता आपके पर्क्स और बेनिफिट्स, और बेनिफिट्स भी है जो आपको ईयरली मिलते हैं। जैसे कि ब्रीफकेस के लिए आपको दो हज़ार रुपये मिलते हैं, बुक ग्रांट के तौर पे आपको पचपन सौ रुपये मिलते हैं और मेडिकल के तौर पे आपको तीन हज़ार सात सौ पचास रुपये मिलते हैं। ये ईयरली मिलते हैं, यानी टोटल ईयरली देखा जाए तो ग्यारह हज़ार दो सौ पचास रुपये मिलते हैं। अगर हम इसको डिवाइडेड बाई ट्वेल्व कर दें, यानी मंथली कैलकुलेट कर ले, तो नौ सौ सैंतीस रुपये आपको हर महीने बढ़ते हुए दिखेंगे। अब ये ईयरली मिलते हैं, डेफिनेटली आप ईयरली में, ईयर में ले ही लोगे एक बार, तो ईयरली को हमने मंथली में जस्ट कन्वर्ट करके दिखाया है, ये आपको मंथली में ऐड होके नहीं दिखेंगे, आपको ईयरली ही इसको रिइम्बर्स करना पड़ेगा। परंतु ये तो जस्ट आपको मैंने दिखाया कि अगर मंथली उसको कैलकुलेट कर ले तो भी आपको नौ सौ सैंतीस रुपये तो मिल रहे हैं। पर्क्स और बेनिफिट यहाँ पे भी नहीं खत्म होते हैं। ईयरली के बाद आपको क्वार्टरली भी कुछ पर्क्स और बेनिफिट्स है जो आपको मिलेंगे। सोडेक्सो कूपन के नाम के आप, सोडेक्सो कूपन मिलता है आपको, क्वार्टरली मिलता है, क्वार्टरली यानी तीन महीने में एक बार, ठीक है। तो ऐसे अगर आप चार आ, मतलब क्वार्टर आएंगे पूरे साल में तो आपका छब्बीस सौ रुपया क्वार्टरली मिलता है, तो पूरा टोटल ईयरली काउंट करेंगे तो दस हज़ार चार सौ रुपया हो जाएगा सोडेक्सो कूपन का। ये सोडेक्सो कूपन क्या हेल्प करता है, तो अगर आप मील्स कूपन होते हैं, आप मॉल्स वगैरह में जाओगे खरीदी करोगे तो आपको डिस्काउंट या उससे आप परचेस कर सकते हो। अब अगर आप वैसे खरीदने जाओगे तो आप तो पैसे देने ही वाले थे, डेफिनेटली आपको सोडेक्सो कूपन मिलेगा तो आप इसको परचेस करोगे तो डेफिनेटली आप ये पैसा पे करने वाले थे, परंतु सोडेक्सो कूपन की वजह से आपको ये पे नहीं करना पड़ेगा, तो अल्टीमेटली ये आपकी अर्निंग ही हुई। अगर आप इसको भी मंथली काउंट कर लोगे तो वो आठ सौ छियासठ रुपया सड़सठ पैसा बन जाएगा, ठीक है। ये सारे सैलरी स्लिप में नहीं दिखते, आपको बेनिफिट्स के तौर पे मिल जाते हैं अलग से। आगे बात करते हैं तो अदर एक्स्ट्रा बेनिफिट्स यहाँ पे भी ख़त्म नहीं होता, आपको अदर एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी मिलते हैं। जैसे कि फर्नीचर के लिए आपको छियासठ सॉरी साठ हज़ार रुपया मिल जाता है छः साल में एक बार, ठीक है। तो फर्नीचर के तौर पे आपको साठ हज़ार मिल जाएगा। एलटीसी के तौर पे भी आपको पचपन हज़ार मिल जाएगा दो साल में एक बार। एलटीसी का मतलब होता है लीव ट्रैवल कंसेशन। और स्पेक्टिकल्स के तौर पे भी आपको छः हज़ार रुपये मिलेगा दो साल में एक बार। और फर्नीचर मेंटेनेंस करने मेंटेनेंस के तौर पे यानी फर्नीचर जो लिया है उसको मेंटेन करने के लिए आपको छः हज़ार रुपये प्रति साल मिलेंगे। अगर आप ये पूरा जोड़ोगे तो एक लाख सत्ताईस हज़ार मिलेगा। परंतु अगर हम इसको सबको मंथली कैलकुलेट कर ले, जैसे कि फर्नीचर का मंथली हो जाएगा आठ सौ तैंतीस रुपया, एलटीसी का मंथली हो जाएगा बाईस हज़ार नौ सौ two thousand two hundred ninety one rupees, spectacles का रुपीज़ हो जाएगा टू फिफ्टी रुपीज़ और फर्नीचर मेंटेनेंस का रुपया हो जाएगा पाँच सौ रुपया। तो अगर आप मंथली इन सबको जोड़ दोगे तो तीन हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपया मिल जाएगा। डेफिनेटली ये सब कुछ आप यूज़ करोगे ही और रीइम्बर्स करोगे ही तो आपको मिलने वाला तो है ही, क्योंकि आप ये बेनिफिट्स बेनिफिट्स कोई जाने नहीं देगा, तो बेनिफिट्स तो आपको मिलेगा ही। तो ये भी आपको सैलरी के साथ पर्क्स और बेनिफिट के तौर पे तीन हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपया डेफिनेटली आपको ये छः साल दो साल के हिसाब से मिलने वाला है। परंतु अगर हम कैलकुलेट करें मंथली, अगर हमारी सैलरी में कितना अगर ये ऐड हो सकता है तो तीन हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये के तौर पे ऐड हो जाएगा।
तो फाइनली RBI Assistant की सैलरी स्लिप तो हमने देख ली और उसमें पर्क्स वो भी ऐड कर दे तो हमारी सैलरी कितनी बनती है। ग्रॉस तो आपने देख लिया कि छत्तीस हज़ार सात सौ उनतीस रुपया बनता है और इन हैंड देख लिया कि बत्तीस हज़ार आठ सौ चौहत्तर रुपया आपको मिलता है। पर्क्स और बेनिफिट्स मंथली वाले को अगर मैं कैलकुलेट करूँ तो नौ हज़ार सात सौ पचपन हो रहे थे। ईयरली वाले को मंथली में कन्वर्ट कर दूँ तो नौ सौ सैंतीस रुपया हो रहा था। क्वार्टरली वाले को मंथली कर लूँ तो आठ सौ छियासठ रुपया हो रहा था। अदर वाले को मंथली कर लूँ तो तीन हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये हो रहे थे। टोटल अगर पर्क्स और बेनिफिट्स का मैं ऐड करूँ तो वो हो जाता है पंद्रह हज़ार चार सौ चौंतीस रुपया अठारह पैसा, यानी फिफ्टीन थाउजेंड प्लस तो आपको पर्क्स ही मिलते हैं। अगर आप पर्क्स को ग्रॉस में जोड़ दोगे, पर्क्स को ग्रॉस में जोड़ दोगे तो आपका Total Gross salary बन जाएगा बावन हज़ार एक सौ तिरसठ रुपया। तो बावन हज़ार एक सौ तिरसठ रुपया एज अ RBI Assistant को सैलरी मिलता है, ऐसा मैं कह सकता हूँ। डेफिनेटली सैलरी स्लिप में आपको दिखेगा छत्तीस हज़ार सात सौ उनतीस रुपया ही, बाकी सारे आपके पर्क्स और बेनिफिट्स हैं जो आप रीइम्बर्स करोगे और आपके सैलरी में वो दिख ही जाएंगे, ठीक है। और इन हैंड की बात करें तो इन हैंड में अगर मैं पर्क्स ऐड कर दूं पंद्रह हज़ार चार सौ चौंतीस रुपया तो टोटल इन हैंड मिल जाएगा अड़तालीस हज़ार तीन सौ आठ रुपया। अब ये देख के तो अपने आप को मोटिवेट कर लो, जला लो आग, प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो और इस बार RBI Assistant बन ही जाओ, क्योंकि इसके जैसी जॉब और कोई नहीं है। काफ़ी लोग काफ़ी केस किस्से ऐसे सुनोगे कि एसबीआई छोड़ के बंदे ने RBI Assistant छोड़ लिया, ठीक है। ये हमारा ऑफिशियल पेज है, अगर आपने इसको फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लेना क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं वहाँ पे मोस्ट ऑफ द टाइम आपको ऑनलाइन मिल जाता हूँ और आपके सभी सवालों के जवाब दे देता हूँ। यहाँ से वीडियो ख़त्म नहीं होता, वीडियो छोड़ के जाइएगा नहीं। मैं आपको बताने वाला हूँ खास इंपॉर्टेंट बात और आपके फ़ायदे की बात। प्रमोशन की बात कर लेते हैं। प्रमोशन किस प्रकार से होता है तो आप RBI Assistant के तौर पे ज्वाइन करोगे, उसके बाद assistant manager, manager, assistant general manager, deputy general manager, general manager, chief general manager, principal chief general manager, executive director, deputy governor, RBI governor. Promotion कैसे होता है तो इंटरनल प्रमोशन एग्जाम से होता है और ये चार साल या पाँच साल के ड्यूरेशन में हो रहता है, मतलब आपका एलिजिबल होता है तो चार साल पाँच साल में जनरली बन जाते हैं बनने वाले, यानी मेहनत करने वाले। जिनको प्रमोट नहीं होना है वो नॉर्मल चैनल में भी जा सकते हैं। तो प्रमोशन का कुछ इस प्रकार से होता है। कहीं कहीं को, कोई मतलब हायर कैडर के प्रमोशन में सेवन टू एट इयर्स का भी गैप रहता है। दूसरी एक चीज़ बात करना चाहूँगा प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन पे की। अगर आप J A I I B exam का क्लियर करते हो तो आपको एक इंक्रीमेंट बेनिफिट मिल जाएगा और अगर आप C A I I B clear करते हो तो आपको दो एक्स्ट्रा इंक्रीमेंट मिल जाएंगे, यानी एक के साथ दो एक्स्ट्रा इंक्रीमेंट, यानी टोटल थ्री इंक्रीमेंट्स आपको मिल जाएंगे ये दोनों एग्जाम क्रैक करने के। JAIIB क्या है तो junior associate of the Indian Institute of Bankers, और CAIIB क्या है तो certified associate of Indian Institute of Bankers. आप बैंक के जॉब में ज्वाइन होंगे आपको ये पता चल जाएगा। ज्वाइन होने का प्रोसीजर है, बट आपको ये पता होना चाहिए JAIIB और CAIIB अगर आप पास करते हो तो आपके इंक्रीमेंट में ही ऐड हो जाएगा, तो आपकी सैलरी डेफिनेटली बढ़ जाएगी। अब बात करते हैं आपके फ़ायदे की। आपको पता नहीं तो आपको बता देते हैं कि हम प्रोवाइड करते हैं current affair notes by Ibps Guruji every month. ये नोट्स प्राइस है फोर्टी नाइन रुपीज़। इसके बारे में कुछ और बताऊं उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि रिव्यूज़ पढ़ लो। जैसे कि आपका मटेरियल बहुत काम आया पूरी प्रिपरेशन में, thanks a lot for your GA, thanks for giving material who must needed very well today, I wrote a GA part very well in today's exam. अच्छा मटेरियल देते हो, receive 27.25 marks in GA, thanks for really amazing PDF. आप चाहो तो वीडियो पॉज कर सकते हैं, ये सारे भी रिव्यूज़ पढ़ सकते हो, क्योंकि रिव्यू पढ़ के आपको ये परचेस करना है कि नहीं करना है उसके रिगार्डिंग आइडिया आ जाएगा। तो चलिए बात कर लेते हैं current affair notes by IBPS Guruji के बारे में। नोट्स की प्राइस है रुपीज़ फोर्टी नाइन और नोट्स में यानी पीडीएफ में आपको इंडेक्स में क्या मिलेगा तो इंपॉर्टेंट डेज एंड थीम्स मिलेंगे, इंडिया के rank various indexes and reports में मिलेंगे, इंडिया के जीडीपी प्रेडिक्शन मिलेगा, लॉन्च ऐप स्कीम योजना पोर्टल कैंपेन इनिशिएटिव मिलेगा, uh, फिर एमओयू पार्टनरशिप एग्रीमेंट मिलेगा, important one liners, committee and chairperson, loan agreement, venue and themes, award पुरस्कार, tournament, books and author appointments, obituaries. आपको पता होगा कि हर महीने करंट अफेयर्स कितना रैंडम होता है। इस रैंडम करंट अफेयर को हम फॉर्मलाइज करते हैं और सेग्रीगेट कर लेते हैं इन सारे टॉपिक्स वाइज, यानी आपको ये सारा टॉपिक इतने अच्छे फॉर्मेट में मिल जाएगा कि आपको उसको रीअरेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको सीधा पढ़ना है और एग्जाम में जाके आ, मतलब मार्क्स ही ले लेने हैं। आप जिस मंथ का परचेस करोगे उस मंथ का आपको यहाँ पे डेटा मिलेगा। एक महीने की प्राइस है फोर्टी नाइन रुपीज़। और अब आती है आपके फ़ायदे की बात। अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाते हो, आपको Instagram page IBPS underscore Guruji must follow कर लेना है, टेलीग्राम चैनल IBPS Guruji को ज्वाइन कर लेना है, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना है। और अगर आप हमारे आप अगर हमारे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाते हो तो आपको इस पीडीएफ के रुपीज़ फोर्टी नाइन की फोर्टी नाइन नहीं पे करना है, आपको जस्ट पे करना है ये थर्टी फाइव रुपीज़, यानी एक महीने का चार्ज हो जाएगा थर्टी फाइव रुपीज़ अगर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करते हो तो ही, अदरवाइज आपको फोर्टी नाइन ही पे करना है। फोर्टी नाइन पे करना है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां जाके आप खरीद सकते हो ये पीडीएफ। आपको सीधा, मेरा कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा, आप सीधा उसको परचेस कर सकते हो। और अगर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करते हो तो आपको डिस्काउंट मिलेगा और आप पैंतीस रुपये में एक महीने का पीडीएफ खरीद सकते हो। आपको मल्टीपल मंथ का खरीदना है तो जितने मंथ का करने खरीदना है उसका मल्टीप्लाई करके आपको पेमेंट भेजना रहेगा।
कैसे परचेस करना है? तो परचेस करने के लिए बहुत सिंपल रास्ता है। आपको ये यूपीआई आईडी दिख रही है, उस पर पेमेंट भेजना है। यूपीआई आईडी है Patel Jigar one six one at the rate okay I C I C I, यानी P A T E L J I G A R one six one at the rate O K I C I C I. इस यूपीआई आईडी पे आपको 35 या मल्टीपल ऑफ 35 जो जितने भी महीने का चाहिए उतना पेमेंट भेज देना है और आपको स्क्रीन को स्क्रीनशॉट ले लेना है और वो हमारे साथ शेयर करना है ईमेल पे या फिर इंस्टाग्राम पे या फिर टेलीग्राम पे। मेजरली आप टेलीग्राम पे करोगे तो ज़्यादा सही रहेगा और जैसे ही हमें कंफर्म होगा हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि इस साल भी RBI Assistant आने वाला है और आप में से काफ़ी सारे फ्रेंड्स भी प्रिपेयर कर रहे होंगे तो उनको भी मोटिवेशन मिले सैलरी देख के और प्रिपरेशन करना और ज़ोर से स्टार्ट कर दें। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दो ताकि जब भी मैं आपके लिए नया वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन सीधा मिल जाए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। काफ़ी सारे अदर सैलरी के वीडियोस भी हमने अपलोड किए हैं, S B I P O के, एस बी आई क्लर्क के, I B P S P O के, I B P S R R B clerk के, आप वो सारे चेकआउट कर सकते हो हमारे चैनल पर जाके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।